खतरनाक Coronavirus को लेकर हर रोज नए नए खुलासे हो रहे हैं और वायरस के बारे में जानकारियां निकलकर सामने आ रही हैं। दुनिया भर के तमाम देशों में इस बारे में रिसर्च चल रहा है और इसकी नई नई चीज़ों को पता लगाया जा रहा है। ऐसा ही एक शोध सामने आया है जिसके मुताबिक Coronavirus संक्रमित मरीज सिर्फ 9 दिन तक ही संक्रमण फैला सकता है। जी हाँ, ब्रिटेन में एक अध्ययन हुआ है जिसके बाद ये खुलासा किया गया जिसके तहत Coronavirus पीड़ित मरीज सिर्फ 9 दिन तक संक्रमण फैला सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि जिस मरीज को Coronavirus है उससे सिर्फ 9 दिन तक ही खतरा है। ब्रिटेन में किए गए उनासी रिसर्च के बाद ये बात सामने आई है जिसके मुताबिक 9 दिनों बाद संक्रमण तो व्यक्ति के शरीर में रहता है लेकिन इसका प्रसार नहीं होता है। व्यक्ति के संक्रमित होने के बाद वायरस का प्रभाव कान, नर्व सिस्टम और दिल पर रहता है, लेकिन एक तरीके से ये बेअसर होता है। रिसर्च में दावा किया गया कि Coronavirus होने के बाद 17 से 83 दिन के अंदर Coronavirus व्यक्ति के गले में पहुंच जाता है। सामने आई रिपोर्ट के आधार पर अगर देखा जाए तो संक्रमितों को अब हॉस्पिटल से जल्दी डिस्चार्ज कर सकते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा व्यक्तियों को इलाज मिल सके और लोगों को ठीक किया जा सके। रिसर्च में ये भी बताया गया कि संक्रमित होने के पहले एक हफ्ते में मरीज़ के अंदर ज़्यादा लक्षण दिखाई देते हैं और तब तक कोरोना अपने बुरे दौर में होता है। मतलब जब तक व्यक्ति की टेस्ट रिपोर्ट आती है तब तक वो अपने कोरोना के बुरे दौर से निकल चुका होता है। इसलिए ये भी सलाह दी गई है कि जैसे ही आपको अपने संक्रमित होने का पता चले तुरंत ही आइसोलेट हो जाएं ताकि खुद को और दूसरों को Coronavirus से बचा सकें। रिपोर्ट में एक बात ये भी सामने आई है कि कोरोना से जूझ रहे मरीजों और इससे ठीक हो जाने के बाद भी लोगों को मांसपेशियों में दर्द की शिकायत हो रही है, लेकिन इसमें कोई चिंता वाली बात नहीं है। ये आम परेशानी है जो कुछ दिनों में सामान्य हो जाएगी। सामने आई ब्रिटेन की रिपोर्ट की माने तो 9 दिन बाद अगर संक्रमण नहीं फैलता है तो व्यक्ति के ठीक होने की जल्दी उम्मीद जताई जा सकती है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.